तो यहाँ पर अल्जेब्रिक फंक्शन का डिफरेंशिएशन ये बताया था, x to the power n। देखो तुम्हारा क्लास छूटा था, सिंपल है। यहाँ पे जो डिफरेंशिएशन सिखाया है कि जैसे y is a function of x, मतलब y x के वैल्यू पर डिपेंड कर रहा है। मान लो ऐसा कोई फंक्शन है तो हम डिफरेंशिएट करते हैं y को विद रिस्पेक्ट टू x। तो मान लो x का पावर n के फॉर्म में है, तो इसका डिफरेंशिएशन का formula n x n minus one. As for example मान लो हमको डिफरेंशिएशन करना है x to the power seven by two का, तो n x n minus one हो जाएगा। पावर को यहां लिखेंगे, फिर फंक्शन लिखेंगे, पावर में वन सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो फाइनली ये seven by two x to the power five by two हो जाएगा। अब इसी पर बेस्ड क्वेश्चन करके होमवर्क दिया था, तो ये पहला तो क्वेश्चन करा दिया था क्लास में। दूसरा क्वेश्चन आ गया आंसर, दूसरे में कोई डाउट नहीं, तीसरे में कोई डाउट है? चलो तो क्वेश्चन नंबर थ्री तुम देखो कैसे सॉल्व होगा। Y is a function of x, ये आंसर है, ये आंसर का पार्ट है। तो यहां पर डिफ्रेंशिएट करेंगे विद रेस्पेक्ट टू x। जो डिजिट है, न्यूमेरिकल वैल्यू है, वो बिल्कुल कोफिशिएंट की तरह बिहेव करेगा और अल्जेब्रिक फंक्शन का डिफरेंशिएशन होगा माइनस, फिर ये टेन कोफिशिएंट हो गया, x to the power ten हो गया, प्लस नाइन और x का डिफरेंशिएशन। अब यहां पर ये फोर बाई थ्री फॉर्मूला क्या बना, n x n minus one, three x three minus one minus ten n x n minus one plus nine d x by d x one, three और थ्री कट गया तो फोर एक्स स्क्वायर हो गया, minus hundred x to the power nine plus nine. देखो ये आंसर है।
किसको कैंसिल कर देंगे? हाँ तो टेन इंटू टेन मल्टीप्लाई ही ना होगा, और क्या होगा? हाँ तो कॉमन लेंगे तो भी तो बात वही है। हो गया? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, फोर्थ क्वेश्चन, ये सॉल्व हो गया था, इसमें कोई डाउट नहीं, हो गया। क्वेश्चन नंबर फाइव, कोई डाउट? सबसे पहले x के पावर के फॉर्म में लिखना है, तो y is equal to eight, x का power one by two minus four, x का power minus one by two plus five, x plus six. Answer ये है। तो d y by d x, x हो गया coefficient multiplicative factor, x to the power half minus four, differentiation of x to the power minus half plus five, x का डिफरेंशिएशन और फिर सिक्स का डिफरेंशिएशन। अब ये n x n minus one.
Minus four n x n minus one plus five d x by d x one, six का डिफ्रेंसिएशन जीरो, तो ये आ गया फोर, और ये एक्स का पावर माइनस हाफ तो one by root x, minus minus plus four two, तो टू बचेगा, एक्स का पावर कितना आ गया minus three by two plus five, answer है, क्योंकि एक्स का पावर जीरो है तो n x n minus one हो गया। चलो अब देखो ध्यान से नेक्स्ट क्वेश्चन, ये हो गया, ठीक। अब आ जाए Trigonometric फंक्शन, इसका डिफरेंशिएशन तो कैसे हम लोग लिखते थे याद है, y is a function of x, तो पहला फंक्शन y लिखते थे, दूसरा क्या लिखते थे y प्लस डेल्टा y, क्योंकि x में इंक्रीमेंट होता था x प्लस डेल्टा x, वही स्टेप लिखा, तो स्टेप वन लिखा y is equal to sin x, then y plus delta y is equal to sin x plus delta x, लिखते चलो। अब क्या करेंगे, दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे, तो डेल्टा y निकालो, दोनों को सब्ट्रैक्ट करके डेल्टा वाई फाइंड करो, तो ये क्या हो जाएगा, y plus delta y minus y, तो sine x plus delta x minus sine x, यही लिखा है यहां। अब यहां पर एक फॉर्मूला यूज होगा, sine C minus sine D, two cos C plus D by two into sine C minus D by two. तो यहां पर ये सी की तरह बिहेव करेगा और ये डी की तरह बिहेव करेगा, तो रिजल्ट इसका क्या आ जाएगा, two cos x plus delta x plus x by two into sine x plus delta x minus x by two. तो फाइनली ये two cos x plus x two x, two x में से टू डिवाइड, तो x plus delta x by two sine x और x cancel, delta x by two, वही यहां लिखा हुआ है। हो गया, नोट कर लिया।
यहां तक हो गया। अब यहां पर नेक्स्ट स्टेप में क्या सिखाया था? Delta y by delta x, तो delta y by delta x, दोनों तरफ डेल्टा एक्स से डिवाइड कर दो। हो गया। अब क्या सिखाया था नेक्स्ट स्टेप में? लिमिटिंग वैल्यू, दोनों तरफ लिमिट ले लेंगे, तो दोनों तरफ लिमिट ले लिया। अब लिमिट लेते हैं तो क्या होता है पहले ये समझेंगे, इसी में लिमिट लेना है। तो limit delta x tends to zero, delta y by delta x और limit delta x tends to zero, यहां पर क्या two cos x plus delta x by two into sine delta x by two whole divided by delta x, यही है ना? क्या? हाँ, तो यार टू टू डिवाइड है x, x plus delta x, एक ही बात है। अब यहां पर एक फॉर्मूला दिमाग में रखना है कि limit theta tends to zero sine theta by theta one होता है। तो यहां पर क्या है भाई, थीटा की जगह पर क्या है, डेल्टा एक्स बाई टू। तो यहां भी हम थीटा इसको बना सकते हैं टू से डिवाइड और टू से मल्टीप्लाई। तो ये क्या बन गया, साइन थीटा बाई थीटा के फॉर्म में बन गया, वन हो गया, टू और टू कैंसिल हो गया। अब क्या बचा, delta x tends to zero तो ओनली कॉस एक्स, इसलिए साइन एक्स का डिफरेंशिएशन कॉस एक्स होता है। ये हम लोगों को ट्वेल्थ में जानना है, लेकिन यहां पे हम लोग फॉर्मूला यूज करेंगे सिर्फ कि साइन एक्स का डिफरेंशिएशन कॉस एक्स। रीजन बताए कि ये होता है, रीजन से कोई मतलब नहीं।
हो गया, नोट कर लिया सबने? चलो अब नेक्स्ट, जितने भी हम लोग Trigonometric फंक्शन है सबका डिफरेंशिएशन जानेंगे। तो जितने भी Trigonometric फंक्शन है, साइन एक्स का डिफरेंशिएशन कॉस एक्स अभी प्रूव भी किया, इसी तरह से कॉस एक्स का minus sine x, tan x का second square x, second x का second x tan x, cot x का माइनस कॉसेक स्क्वायर एक्स और कॉसेक एक्स का minus cosec x cot x. ये फॉर्मूला नोट कर ले आप। Trigonometric फंक्शन का और एक अलजेब्रिक बताया, एक्सपोनेंशियल और लॉग है। अब इसी पर हम लोग क्वेश्चन भी करेंगे।
हो गया, नोट कर लिया सबने? तो ये Trigonometric फंक्शन हो गए। अब logarithmic और एक्सपोनेंशियल का log x तो वन बाई एक्स जिसका बेस ई होता है, जिसको हम लोग एल एन भी कहते हैं। तो log x का डिफरेंशिएशन ये, या आप ऐसे भी याद रख सकते हैं, Differentiation of log x base e, दोनों तरीके से लिखा जाता है। चलिए इसको भी नोट कर लें। हो गया। Exponential e to the power x का differentiation e to the power x ही होता है, तो ये भी नोट कर ले, differentiation of e to the power x e to the power x.
ठीक है, चल। और यहाँ पर अल्जेब्रिक फंक्शन के मतलब यहाँ पर a to the power x, इसका भी डिफरेंशिएशन लिख लें a to the power x। जैसे मान लो कि आपको कह दे कोई भी कांस्टेंट टर्म है सपोज टू, उसके ऊपर पावर x दे दे, इसका मतलब ये two to the power x log two base e हो जाएगा। एक एग्जाम्पल दिया, जैसे आपको कह दे five to the power x का डिफरेंशिएशन बताओ, तो five to the power x लिखेंगे और ये लॉग फाइव आ जाएगा, बेस ई हो जाएगा। हो गया। एग्जाम्पल भी दे दिया, जैसे three to the power x का three to the power x log three base e. और कांस्टेंट जिसमें कि कोई अल्जेब्रिक फंक्शन नहीं हो, वही बताया, like two three four five, constant term independent of x, उसका differentiation zero, independent of x. आ गया समझ में यहाँ तक? चल, अब यहाँ पर कुछ प्रॉपर्टीज हैं लॉग के, लॉग के प्रॉपर्टीज, जैसे लॉग एक्स वाई जब प्रोडक्ट के फॉर्म में होगा तो एडिशन होगा, log x plus log y. Simply मान लो ऐसे भी लिखा रहेगा, ये तो फंक्शन लिख ही दिया, नीचे जो हम हैंड रिटन लिख रहे हैं उसको कलर बदल दे, जैसे लॉग एम एन कह दे और बेस ई, तो जब आप इसको एक्सपैंड करेंगे तो ये log m base e plus log n base e हो जाएगा।
यही इसका मतलब है फर्स्ट प्रॉपर्टीज। दूसरा प्रॉपर्टीज कहता है डिवीजन के फॉर्म में हो, like log m by n base e, तो ये log m minus n हो जाएगा, तो log n, ln भी आप इसको लिख सकते हैं। तो सेकेंड प्रॉपर्टीज ये हो गया। अब थर्ड प्रॉपर्टीज कहता है कि जैसे यहां पर log x है, x to the power n और बेस ये a है, तो ये पावर इधर आ जाएगा, तो ये हो जाएगा n log x base a। हो गया थर्ड तक। अब फोर्थ देखो, जैसे log b है बेस a है और हम इसको बेस चेंज करके लिखना चाहते हैं, तो ये log b हो जाएगा, बेस e ले लेंगे, और यहां log a हो जाएगा, बेस e ले लेंगे, तो फोर्थ ये बन गया। और यहां पर यदि हम बेस को इंटरचेंज करना चाहें, log base b, log b, sorry, log b base a, अब बेस को बदलना चाहें तो रेसिप्रोकल फॉर्म में आ जाएगा, ये log हो जाएगा बेस b a, तो 1 by log a base b। Six में यहां ये कांस्टेंट टर्म होगा तो इसका वैल्यू जीरो। सेवंथ, लॉग जो भी फंक्शन का निकाले और बेस सेम हो तो वन हो जाएगा। इसी तरह से लॉग टू बेस टू हो जाए मान लो, इसका वैल्यू वन। अब इसी को इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं आप, लॉग ए हो बेस सेम हो और यदि पावर है तो ये पावर इधर आ जाएगा, तो r log a base a, इसका वैल्यू वन, तो r into one are हो जाएगा।
बहुत इंपॉर्टेंट रिलेशन पढ़ा रहे, बहुत इंपॉर्टेंट। ये मैथ्स में जाकर के आप एक अलग चैप्टर में पढ़ेंगे और यहाँ Physics में बहुत यूज है इसका, इसलिए मैथमेटिकल टूल्स काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर होता है। हो गया? चलो तो यहाँ तक हम लोग कंप्लीट कर लिया और नेक्स्ट क्लास में हम लोग इसके प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। ये कल हम पूरा थॉरली सुनेंगे फॉर्मूला भी, और जितना लॉग का प्रॉपर्टीज है कल हम ये सुनेंगे, पहले सबका यूज है, तब फिर कल हम लोग इससे रिलेटेड प्रॉब्लम्स को डील करेंगे। ये सब प्रॉब्लम है कल डील करेंगे। पहले कल सारा फॉर्मूला एकदम याद हो जाना चाहिए Trigonometric फंक्शन के, logarithmic के, एक्सपोनेंशियल और logarithmic का जितना प्रॉपर्टीज है।